हलो फ्रेंड्स स्वागत करता हूँ मैं आपका अपना चैनल सेट अस्टडिन में फ्रेंड्स घटना चक्र के सिरीज में आज हम लोग आधुनिक भारती इतिहास का चेप्टर गांधी इर्वीन की वस्तुनिष्ट प्रसनों को देखेंगे इससे पहले आधनिक इतिहास का लि गांधी इर्वीन समझोता हुआ मुक रूप से ए गुलमे सम्मेलन में कांग्रेस की भागदारी सहज करने के लिए बी सविनिया अवग्या अंदुलन समाप करने के लिए सी गांधी जी द्वारकिया गया अमलोर अंसन तोड़ने के लिए डी नमक परकर समाप करने के लिए एंसर ए गुलमे सम्मेलन में कांग्रेस की भागदारी सहच करने के लिए गांधी जी ने फ्रवर्य 1931 में वाई सराय लाड़ इर्विन से भेट की और उनकी बाची 15 दिनों तक चली जिसके प्रडाम सरूर 5 मर्च 1931 को एक समझाता ही हुआ जिसे गांधी इर्विन समझाते के नाम से जान गया इस समझाते के तहत कांग्रेस को सविनिया अवग्या अंदोलन अस्थागित करना पड़ा कांग्रेस दितिये गुलमे सम्मेलन में भाग लेने के लिए तयार हो गई वस्तुत प्रथम गुलमे सम्मेलन में कांग्रेस सामिल नहीं हुई थी यह समझाता मु गांधी इर्वेन समझाता पांच मार्च उनिशो एक्तिस को समपन हुआ इस समझाते का नुसार पहला गांधी जी की नित्रूत में कांग्रेस सविनिया अवगया अंदोलन अस्थागित करने के लिए तैयार हो गई दूसरा सभी यूद बंदियों जिनके विरुद हिंसा का रोप नहीं था को रिया करने का अदेश तीसरा विदेशी कपड़ों और सराव की दुकानों पर सांति पूर धरना देने का अधिकार चव था समुंदरी तटिये परदेशों में बिना नमक कर दिये नमक बनाने के अनमती पांचवा कंग्रेश दितिया गोल में समयलन में भाग लेने के तैयार हो गई परणतो इस सम्झावते ने जनता को निराश किया क्यों कि भाग सिंग्सकुदेव राजगुरु फासी न दिये जाने की जनता की मांग को इसमें समलित नहीं किया गया निमलिकित में सिक्किस का अस्तगर गांधी इर्विन सम्झोते में किया जाना प्रस्तावित था सहयोग खिलापत वुल में सवेनिय अवग्या अंदुलन एन सड्डी सवेनिय अवग्या अंदुलन गांधी इर्विन सम्झोता परास्ताचर होने में किसने महतपूर भूमिका निभाई इनसर सी तेज बहादूर सर्पू सबनिया अवगया अंदुलन का विस्तारीत होते सोरूप को देखते हुए वाई सराय इर्विन ने देश में सोहार्द का वातावरान उत्पात करने के देश से 26 जनुवर 1931 को गांधी को जेल से दिहाद कर दिया तेज बहादूर सर्पू तथा इस आर जैकर के प्रेतनों से गांधी इवम इर्विन के मद फरवरी 1931 में दिली में वारता रम हुए पांच मार्च 1931 को दोनों के मद एक समझाता हुए जो गांधी इर्विन समझानते के नाम से जाना जाता है इस समझाते के परिपेच में सरोजनी नाइडू ने गांधी जी और इर्विन को दो महात्मा की संग्या दी थी निमलीखित ब्यक्तियों में किसने इर्विन तथा गांधी को दो महात्मा कहा था इंसर सरोजनी नाइडू निमलीखित में से किसने गांधी इर्विन सम्झाओते में महात्मा गांधी के लाब को सत्वावना पुरुषकार कहा था एंसर बी एलेन केंपबेल जांसन इर्विन के जीवनकार एलेन केंपबेल जांसन ने गांधी इर्विन सम्झाओते में महात्मा गांधी को लाबो का सत्वावना पुरुषकार कॉंसुलेशन प्राइज और इर्वीन के एकमात आत्म समर्बड के रूप में बादचीत के लिए सहमत होने को कहा था निमलीखित में से किसने भारतिय राष्टे कांग्रेश के कराची अधिवेशन की अधेक्स्ता किया था गांधी इर्वीन समझोते दिली समझोते को मंजूरी देने के लिए सरदार बल्ला भाई पट्रेल की अधेक्सता में 29 मार्च 1931 को कांग्रेश के कराची अधिवेशन हुआ इसी अधिवेशन में पहली बार कांग्रेश के मौलिक अधिकारों और राष्टी आर्थिक कर्जकालों के संबंध परस्ताव पारित की गये इसी अधिवेशन में कुछ लोगों को विरूद करने पर गांधी जी ने कहा था गांधी मर सकता है गांधी वाद नहीं यह पहला आउसर था जब पूर सोराज को कंग्रेश द्वारा परिभासित किया गया 1931 में भारती राष्टी कंग्रेश के कराची अधिवेशन के लिए जिसके अधियकता सर्थार पटेल कर रहे थे किसके मूल अधिकारओं त था आर्थिक कार्च करंपर संकलब पारोपित किया था पहरारूपित किया था दाए जो था को एंसरदी पंडी जुह आर्लान नह्रू उनिस भारती राष्टी राष्टए ग्रेस के कराचे अधिवेशन में पारित मूल अधिकारों तथा आर्थिक काजकरम उप्रसंकल पंडित जुहलल नहरू ने प्रारूपित किया था तथा इम इन राय ने इसे सहयोगी की भूम का निभाई थी निमलीखित में से किसने भारतेय राष्ट्य कंग्रेस के कराचे अधिवेशन 1931 को महत्मा गांधी की लगपिरिता और समान का परकाष्ठा मना है इंसर ए एस्सी बोस सुबास चंद्र बोस ने भारती राष्टे कांग्रेस के कराचे अदिवेशन होने 31 को महत्मा गांधी की लोगपिरिता और सम्मान का परकाष्ठा माना है भारती संगहर से समधेत निमलिकित घटनाओं को उनकी सही करम में रख कर चुनिये पहले गांधी इर्विन सम्माना उसके बाद भारती राष्टे कांग्रेस के करेचे अदिवेशन उसके बाद दिथियो गोल में सम्माना तो गांधी इर्विन सम्माना कांग्रेस ने वाय सराय के साथ बाद चीत के लिए गांधी कर दिक रित में गांधी इर्विन के बीच लंबी बाद चीत पांच मार्च 1931 को दोनों के बीच एक सम्माना उसके परहस्टा चरुए जिसे गांधी इर्विन सम्माना जाता है भागत सिंग को फासी लहर पडेंद कांड में भागत सिंग सुकदेव तथ राजगुरु को 23 मार्च 1931 को फासी दे दी गई कांग्रेस का कराची अदिवेशन 26 मार्च 1931 कराची में हुए कांग्रेस के वार्षिक अदिवेशन में गांधी इर्विन सम्मझाते का संतुष्टी संपुष्टी की गई और दिति गुल में समयलन गुल में समयलन का दूसरा सत्र साथ तिसंबर सितंबर 1931 को परम हुआ जिसमें महात्मा गांधी कांग्रेस के एक मात परतिनीदी के रूप में सम्रित हुए यह समयलन पुड़त निसफल रहा भारती राष्टी अंदोलन से संबंधित निमलिखित घटनाओ को पड़े भारती राष्टी कांग्रेस के कराचिया दिमेशन राजगुरु की फास सी गांधी इर्विन सम्झाता पूना सम्झाता A B C D गांधी इर्विन सम्झाता 55 मर्च 1931 भागत सिंग की फासी 23 मर्च 1931 भारती राष्टी कांग्रेस के कराचिय दिमेशन 26 मर्च और पूना सम्झाता 24 सितम्बर 1932 तो इंसर होगा पहले गांधी इर्विन सम्झोता उसके बाद भागत सिंग राजगुरु की फाशी उसके बाद कराची अदिवेशन उसके बाद पूना सम्झोता निमलिखित में से किस भारती ने तने लंदन में पर्थम गुल में इस कनफरेंस में भाग लिया था पर्थम मुलाना मुहमद अली मुलाना अबुलकला मजाद महत्मा गांधित परनित ज्वाहलाल नहरो इंसर मुलाना मुहमद अली 27 माई 1931 को साइमन कमिशन की रिपोर्ट परकासित हुई राजनीती संगठनों ने कमिशन की सिपारिशों को असविकार कर दिया कंग्रेस के पर्मुख नेता जेल में थे बिटी सरकार ने निराशायम असंतोस के वात अवरण में नॉवंबर 1931 में लंदन में पर्थम गोलुम्बेच सम्मेलन बुलाया इस सम्मेलन में 89 भारती पर्ति नियुतियों ने भाग लिया किंत्तु कंग्रेस में इसमें भाग नहीं लिया इस सम्मेबर में भाग लेने वाले पर्मुख थे तेज भादुरशर्पूर्भू, सिरि निवार शास्त्री मुहामध ранे मुहामद अलि मुहमद सर्फी आगाखा, पर्थम गुल में समयलन के बारे में निमलीखित में से कौन एक सही नहीं है डी सही नहीं है इसमें कांग्रेस मंडल ने पर्ति भाग किया था लंदन में संपान हुए गुल में समयलन में भाग भारती इसायों को पर्ति निद्यूत किस ने किया था इसायू answer D, K.D.PAL K.D.PAL सेंट जेम्स महल लंदन में संपान पर्थम गुल में समयलन 1931 में भारती राष्टि का इंग्रेस ने भाग लिया था नहीं लिया था, इस समयलन में इसायों का पर्तिनी धूत K.D.PAL ने किया था इस सम्मेलन का उद्गाट और बिर्टिस सम्राट ने किया था तथा इसकी अधेकता बिर्टिस परधान मंतरी रेमजे मेंक डोलान ने कि थी निमलिकित में सकीन ब्यक्तु ने दीतिय गुल में सम्मेलन में भाग लिया इंसर ए महत्मा गांधी महत्मा गांधी और सुरोजनी नाइडू और मदर मोहनमाल भी भी साथ भी साथ भाग लिये थे के सुरोजनी ने समयलन में भाग लिया था तु महत्मा आजा भाग नहीं लिया थे लंदन में निमलिकित में समयलनों में महत्मा गांधी उपस्तित थे। चलिए तो दिती है। कथन जोहरलल नेहरू ने दुसरे गुल में सम्मेलाँ 1922 में भरतिय राष्ट्य कंग्रेश का परति मिद्धूर्द किया था। कारण गांधी इर्मिन सम्झोते उनिस एक तीष में भरतिय राष्ट्य कंग्रेश का दुसरे और आर सही है और ए गलत है पांच मार्च ओने स्वेक्तिस को महात्मा गांधिया वाइसराय लाड़ इर्विन के बीच समझाता हुए इसे दिली पैट के नाम से भी जाना जाता है इसमें कांग्रेस की और से गांधी जी ने निमलीखित बातों पस्विकार किया सभीनिया अव इसका परतिनी धुद किया था अथा कथन ए गलत है और करण आर सही है इन में से किसने दितिये गुल में समेलन में भाग नहीं लिया था महादेव देशाई प्यारे लाल मदन मोहनमाल भी ये नहरू इंसर डी जोहर लाल नहरू महात्मा गांधी जब दितिये गुल में सभा में भाग लेने लंदन गए थे तो ठहरे थे इंसर भी किंग्सले हॉल में दुसरा कल में समेलन लंदन में सितंबर 1931 से दिसंबर 1931 तक चला पांच मार्च 1931 के हुए गांधी इर्विन समझोदे के बाद गांधी जी ने कंग्रेस का एकमात परतिनी धीक रूप में इस समेलन में हिसलिया था गांधी जी एस एस राजपुताना नमक जलपोच से लं लंदन के किंग्स ले हॉल में ठा रहे थे दित्य गूल में समेलन में कंग्रेस के परतिनी धीक रूप में भाग लेने के लिए महात्मा गांधी मुंबई से लंदन जिस पानी की जहार से गये थे उसका नाम था एंसर ए एस एस राजपुताना महात्मा गांधी दिसंबर 1931 में खाली हाथ कहां से भारत लोटें एंसर ए लंदन संप्रदाया परत्र निध्यित कर दितियों क्हिए सम्प्रदाया परतिनी धीयत beorn final दित्हें 6 सितमबर 1931 को परांबां जिसमें महात्मा कांधी कांग्रेस का एक मात्र परतिनी धीद की रुप में संब्लेथ हुए थे एस्टम आइक। समस्या पर विवात के कानण पूरी तरह सफल रहा दलित नेता भीम रावामेटकर ने दलितों के लिए प्रितक निर्वाचन मंडल की मांग की जिसे गांधी जी ने असा विकार कर दिया अता संपरदाइक परतिनी दुद्ध पर गति रोद के कानण यह सम्मेला ने एक दी समर 1931 को समात घोशित कर दिया गया उस भारतिये का क्या नाम था जिसने तीनों गुल में सम्मेलन में भाग लिया था एंसर ए भीम रावामेटकर 1932 के अवधी में भारत और भितें के रिकार्श नेताओं को लंदन में वैठक उपर्थम दितिये गुल में सम्मेलन के रूप में उलेखित किया जाता है उनका उसी रूप में उलेख गलत होगा क्योंकि इन में से दो में भारतिय राष्टिय का अंग्रेश का भाग लिया भारतिये राष्टिये कंग्रेश को छोड़कर जिन भारतिये दोनों ने भाग लिया उन्हें पूरे भारत की नहीं बलके यही वर्गिये हितों का परतिनीद्ध किया था C. बिटेन की लेबर पाटी सम्मेलन की बीच हट गई थी और सम्मेलन की कज़वाहिपचपात पूर हो गई D. यह तिन अलग-अलग सम्मेलन नहीं थे अपितु यह एक ही सम्मेलन का प्यास्था थी जो तीन सत्रों में समपन हुए इसमें कौन उल्लेखी नहीं है गलत है पर्थम दितिय और तिर्थिय गुल में सम्मेलन के बारे में एंसर डी पर्थम दितिय तिर्थिय गुल में सम्मेलन वस्तु तीन अलग अलग सम्मेलन नहीं थे यह एक ही सम्मेलन की अवस्ता थी, जो तीन सत्रों में संपन हुई थी, एक ही सम्मेलन की तीन सत्रों के तीन अलगलग सम्मेलन कहा जाना गलत होगा, गोल में सम्मेलन भारत में राजनितिक सुधारों तता साइमन कमिशन की रिपोर्ट परवारता के लिए बुलाए गया था, अतर सही उत्तर विकल डी है निमलीखित गुल में समयलोनों में सिक्षिक का परतिनी धी तो भारती राष्टिक अंग्रेश ने किया था इंसर देती है निमलीखित कतनों पर विचार कीजिए पर्थम गुल में समयलोन में डॉक्टर अमेटकर ने दलित वर्ग के लिए अलग निर्वाचन मंडल की मांग रखी थी बी पूरे में स्थानी निकाय तथा सिविल स्यवाव में दलित वर्गों को परतिनीध्यूत के लिए विशेश उपण्द रखे गये थे इस पर विचार करना है कौन सही है कौन गलत है तो इसमें तीनो सही है ए बी सी तीनो सही है पर्थम गल में समेलन में डाक्टर अमेटकर ने दलित वर्ग के लिए अलग निर्वाचन मंडल की मांग रखी थी कांग्रेस ने पर्थम और तीत्य गुल में समेलन में भाग नहीं लिया था पुना पैक्ट में प्रवधिनता था का अस्थानिय निकावे को चुनाव या लोक सेवायों में न्युक्ति के लिए दलित वर्गों की सदर्शों के लिए कोई निर्वंधन और उपित नहीं किये जाएंगे तथा है इनमें दलित वर्गों की उचित परतिनी धित्य के लिए लोक सेवायों में न्युक्ति के लिए पेचित सेच्रिक हर्ताओं को अधिन रहते हुए हर संभव पर्यास किये जाएंगे इस परकार प्रस्ण गत तीनों कथन सही है तो यह लास्ट कुश्चन था अब अगला हम लोग का वीडियो रहेगा पूना पैक्ट और संपरदाइक पंचाट के वस्त पुनिष्ट प्रस्णों को देखेंगे तो थांगी तो